Hi everyone, welcome back to Tikinas cooking world. आज मैं आप लोगों के साथ एक टेस्टी चिकन की रेसिपी शेयर करूँगी, वो है बटर चिकन। ये बटर चिकन आप लोग राइस के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ, सबके साथ अच्छे से खा सकते हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। चैनल पर नए हैं तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बाद में वीडियो को फुल वॉच कीजिए। अच्छा लगे तो मुझे कमेंट और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you. चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बटर चिकन बनाने के लिए मैंने यहाँ ले लिया हूँ चिकन। यहाँ मैं सब इंग्रेडिएंट्स ले लिया हूँ।
और।
आप लोग वीडियो को पूरा देखिए और आपको पता चल जाएगा यहाँ मैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स यूज किया हूँ, क्या क्या ट्रिक्स एंड टिप्स फॉलो किया हूँ। पहले मैं ऑयल डाली हूँ, मस्टर्ड ऑयल, इसमें पिंच ऑफ शुगर डाली हूँ। शुगर मेल्ट होने के बाद हमें ये जो जो <clears throat> गोटा मसाला यानी शाही, गुजराती, इलायची, लवंग सब डाली हूँ। उसके बाद में जो प्याज को अच्छे से कट करके रखी थी उसको डाली हूँ। प्याज थोड़े से भुनने के बाद मैं हरी मिर्च को डाली हूँ और तेज़पत्ते। इसके बाद मैं लहसुन को पहले डाली हूँ, लहसुन अच्छे से फ्राई हो जाए फिर अदरक को डाली हूँ। थोड़ी देर मसाला को हमें इस तरह भुनना है जब तक मसाले से उसका स्मेल अच्छे से चले जाए और ऑयल अच्छे से आ जाए, तब तक हमें मसाला को भुनना है। उसके बाद हल्दी डालना है। और मसाले को अच्छे से भुनना है। मसाला अच्छे से नहीं भुनेंगे तो सब्जी का टेस्ट अच्छे से नहीं आएगा, इसलिए हमें मसाला को अच्छे से भुनना है। आप तो बहुत बार चिकन बनाए होंगे, एक बार मेरे तरीके से चिकन बनाइए, आपको बहुत टेस्टी लगेगा। इसके बाद मैं तीखा लाल डाली हूँ। सबको मिला के अच्छे से मसाला को अच्छे से फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। देखिए जिस तरह मसाले में ऑयल निकल रहा है, अच्छे से ऑयल निकल आए, उसके बाद हमें चिकन को डालना है। और <clears throat> इससे पहले मैं आलू को भी अच्छे से फ्राई करके रखी हूँ और इसके चिकन के अंदर डालेंगे।
कुछ देर मसाले को हमें इस तरह छोड़ देना है। अभी देखिए मसाले में ऑयल निकल आया है। अब हम चिकन डालेंगे। मसाला हमारा अच्छे से हो गया है। अब हम टमाटर डालेंगे। टमाटर को अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद चिकन डाल देंगे। चिकन को आज मैं मैरिनेट नहीं किया हूँ, क्योंकि हर बार एक प्रोसेस में हमको नहीं करना है। प्रोसेसिंग अलग अलग होना चाहिए, इसलिए मैं आज मैरिनेट नहीं किया हूँ। चिकन डालने के बाद हमें एक ढक्कन लगा देना है। उसके बाद जो आलू को हम फ्राई करके रखे थे, उसे डाल देंगे। आलू और चिकन को इस तरह मिलाएँगे, फिर ढक्कन लगा देंगे। पंद्रह बीस मिनट के बाद हम चेक करेंगे, हमारा चिकन अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम जो अमूल का बटर है उसे डाल देंगे। बटर डालने के बाद हमारा चिकन रेडी है। ये देखिए, चिकन का कलर कितना अच्छा आ रहा है। अब हम राइस के साथ इसे सर्व कर लेंगे।